प्रश्नावली बारह दशमलव दो का पहला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग बयालीस है, यदि दूसरी संख्या पहली संख्या की दुगनी हो तो संख्या ज्ञात करो। तो यहाँ पे दो संख्याओं का जिक्र किया है और इसमें क्या कहा है प्रश्न में? प्रश्न में कहा है कि दूसरी संख्या पहली संख्या की दुगनी हो, ठीक है, दूसरी संख्या दुगनी होगी तो पहली संख्या को मान लेता हूं मैं x, तो दूसरी संख्या कितना होगा, इसका दुगना, मतलब मतलब दो एक्स। प्रश्न में ही कहा है कि पहली संख्या जो है वो दूसरी संख्या से, मतलब एक सेकेंड, यहाँ पे क्या कह रहा है कि दूसरी संख्या जो है वो पहली संख्या से क्या है, दुगनी है। तो पहली संख्या को अगर मैं x मानूंगा तो दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी, दो एक्स हो जाएगी। यही कहा है प्रश्न में। अब प्रश्न ये कह रहा है कि इन दोनों संख्याओं का योग, इन दोनों संख्याओं का, ये पहली संख्या और दूसरी संख्या, इन दोनों का योग होता है बयालीस, ये कहा है। तो यहाँ पे लिखो दोनों का योग बराबर बयालीस। अब दोनों का मतलब क्या है, एक x है और एक दो एक्स है, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना प्राप्त होगा, बयालीस प्राप्त होगा कह रहा है। अब संख्या को ज्ञात करेंगे तो क्या करना है, बस अब आपको हल करते जाना है। तो ये दोनों जुड़ के तीन एक्स हो गया और ये बयालीस, एक्स को यहीं पे रहने देंगे और ये जो तीन है इसके साथ किस फॉर्म में, गुणा के फॉर्म में। तो गुणा या भाग के फॉर्म में जो आ, कोई भी मान होता है ना, तो उसके साथ तिरिया गुणा नियम लागू होता है। तो तिरिया गुणा नियम में ये जो तीन है वो नीचे आ जाएगा, जैसे ये ऊपर जा सकता है वैसे ये नीचे आएगा। अब इसको भाग दे दो, तो भाग देंगे तो ये कितना होगा, तीन एकम तीन, ये भी तीन एकम तीन और एक और दो तीन चौक बारह। तो यहाँ पे प्राप्त हो गया चौदह प्राप्त हो गया x का मान। x का मान जो चौदह प्राप्त हुआ है ये क्या है, ये पहली संख्या का मान है। आप देखो ना यहाँ पे हमने पहली संख्या को क्या माना था, x, तो x का मान कितना प्राप्त हुआ, चौदह। और ये जो चौदह प्राप्त हुआ है ये है किसका मान है, पहली संख्या का मान, पहली संख्या बराबर चौदह। अब दूसरी संख्या निकाल लेते हैं। दूसरी संख्या, दूसरी संख्या को क्या माने हैं भाई, तो दूसरी संख्या को मैंने दो एक्स माना है, तो दो गुणित एक्स के जगह में चौदह बराबर चौदह दूनी कितना हो गया, अट्ठाईस। तो दूसरी संख्या यहाँ पे प्राप्त हो गया अट्ठाईस प्राप्त हो गया। अगला प्रश्न देखो, इसके बाद दूसरा प्रश्न में दिया है, नीरज के पास मयंक से तीन गुने आम थे, यदि मयंक को आठ आम और नीरज को छह आम और दे दिए जाए तो मयंक और नीरज के आमों का अनुपात एक अनुपात दो हो जाता है। बताइए दोनों के पास कितने कितने आम थे। तो कुल आमों की संख्या यहाँ पे बताना है, किसके किसके पास की आमों की संख्या, नीरज और मयंक। तो यहाँ पे मैं नीरज और मयंक को लिख लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखो मयंक और दूसरे साइड में यहाँ पे लिखो नीरज, ठीक है। इससे हम समझेंगे। अब इस प्रश्न में क्या क्या कहा है, प्रश्न एक बार और पढ़ लेते हैं कि नीरज के पास मयंक से तीन गुने आम थे। किससे तीन गुने आम थे? मयंक से, ठीक है। कि मतलब मयंक को अगर मैं मान लेता हूं एक्स, तो नीरज के पास मयंक के मुकाबले तीन गुने मतलब तीन एक्स, यही होगा। प्रश्न यही कह रहा है ना कि नीरज के पास मयंक से तीन गुने आम थे। तीन गुने आम किसके पास होगा? नीरज के पास, और मयंक के पास एक्स। जब एक्स मयंक के पास होगा तो इससे तीन गुना नीरज के पास आम होगा। अब प्रश्न को जब मैं आगे पढ़ता हूं तो आगे क्या कह रहा है प्रश्न में कि मयंक को आठ आम दिया गया, ठीक है, और नीरज को छह आम। मयंक को आठ आम और नीरज को छह आम देते हैं तो कुल आमों की संख्या कितनी हो जाएगी? तो देखो मयंक को जब मैं आठ आम दूंगा तो आठ आम मतलब उसके पास पहले आमों की संख्या कितनी थी, एक्स, तो एक्स प्लस आठ आम चला गया। नीरज के पास पहले आमों की संख्या कितनी है, तीन एक्स। जब मैं इसे छह आम दूंगा तो कुल आमों की संख्या कितनी हो जाएगी, तीन एक्स प्लस छह, छह इसके साथ जुड़ जाएगा। ये समझ में आया? तो आठ एक्स प्लस तीन एक्स प्लस छह नीरज के पास आम है। अब इस प्रश्न में क्या कहा है कि प्रश्न में कहा है कि मयंक और नीरज के आमों का अनुपात क्या है। तो ऐसे ही करेंगे भाई, मयंक अनुपात नीरज के आमों की कुल संख्या, कुल संख्या बराबर अनुपात में कितना दिया है, एक अनुपात दो, इस तरह से। तो यहाँ पे जो मान दिया है दोनों में देखो, ये दोनों मान, तो मयंक का यहाँ पे है आठ प्लस सॉरी एक्स प्लस आठ है ना, तो यहाँ पे एक्स प्लस आठ लिख दो, और नीरज का तीन एक्स प्लस छः, इस तरह से बराबर एक अनुपात दो, इस तरह से हम लिखेंगे इसे।
इसे और कैसे लिखा जाता है, तो ये अनुपात में है, मतलब x प्लस आठ अपान लिखेंगे तीन एक्स प्लस छः बराबर इसको भी एक अपान दो, इस तरह से भी लिखा जाता है। अब इसको हल कर देते हैं। तो नीचे में ये जो मान है इसे मुझे हटाना है, ऊपर ले जाना है, तो तिरिया गुणा नियम लगाएंगे तो दोनों मान नीचे से ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे दो इसको गुणा करेगा तो दो गुणित x प्लस आठ और एक गुणा करेगा तीन एक्स प्लस छः को, इस तरह से दोनों मान ऊपर में आ गया बराबर में। दो का अंदर गुणा करो तो दो एक्स प्लस आठ दूनी सॉरी सोलह होगा ना, अट्ठारह लिख रहा था, और एक का गुणा करेंगे तीन एक्स प्लस ये रहा छः। ये दोनों एक साइड रख लेते हैं और इन दोनों को एक साइड ले जाते हैं। तो यहाँ पे तीन एक्स बड़ा है इसलिए इसको मैं इस साइड ले जाता हूँ, तो क्या होगा, ये माइनस हो जाएगा। और यहाँ पे कौन सा नियम लागू हुआ है, पक्षांतर नियम। पक्षांतर नियम कब लागू होता है, जब कोई मान जोड़ना या घटाने में हो, तो ये जोड़ना या घटाने में रहेगा तभी नियम लागू होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो घटाने के, जोड़ने के रूप में है, इसलिए ये नियम लागू हुआ है। तो उस साइड जाके क्या हो गया, घट जाएगा ना, माइनस हो जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे कितना है, यहाँ पे है सोलह है और इसको इस पास ले, ले आते हैं तो ये माइनस छः हो जाएगा। घटाएंगे तो ये दस बराबर, इसको घटाएंगे तो x, ठीक है। तो x का मान कितना प्राप्त हो गया, x का मान यहाँ पे प्राप्त हो गया दस प्राप्त हुआ। अब ये जो दस प्राप्त हुआ है ना, ये है मयंक के आमों की संख्या है, मयंक के पास जितने आम थे उसकी संख्या है। समझ में आ गया। तो हमें और क्या निकालना है, यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, मयंक के पास कुल कितने आम थे, दस आम। अब नीरज के पास आमों की संख्या निकालो, तो नीरज के पास आमों की संख्या निकालते हैं। तो नीरज के पास तीन गुना मतलब तीन एक्स, तो क्या करेंगे, यहाँ पे तीन गुणित एक्स का मान दस आया है, दस यहाँ पे गुणा कर दो तो कितना हो गया, तीस हो जाएगा। तो तीस आम नीरज के पास है, मयंक से कितने गुना होगा, तीन गुना। तो देखो तीन गुना मतलब तीस आम नीरज के पास है। समझ में आ गया। तीसरा प्रश्न में दो समबाहु त्रिभुजों में से पहले त्रिभुज की एक भुजा दूसरे त्रिभुज के एक भुजा से तीन सेंटीमीटर अधिक है एवं दोनों त्रिभुजों के परिमापों का अनुपात पाँच अनुपात दो है, तो त्रिभुज की भुजाएं ज्ञात कीजिए। क्या ज्ञात करना है, त्रिभुज की भुजा। अब यहाँ पे दो त्रिभुजों का जिक्र किया है, ठीक है, दो त्रिभुज, तो दोनों त्रिभुज क्या है, समबाहु त्रिभुज है कह रहा है। तो चलो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, एक त्रिभुज ये रहा और एक त्रिभुज ये रहा। समबाहु त्रिभुज का मतलब क्या होता है आपको पता है? नहीं पता है तो मैं बताना चाहूंगा। समबाहु त्रिभुज का मतलब होता है जिस त्रिभुज के तीनों भुजा बराबर हो उसे हम क्या कहते हैं? समबाहु त्रिभुज। समझ में आ गया? अब प्रश्न में क्या कह रहा है कि प्रश्न में कह रहा है कि यहाँ पे एक बार पढ़ लेते हैं। पहले त्रिभुज की एक भुजा दूसरे त्रिभुज की एक भुजा से तीन सेंटीमीटर अधिक है। दूसरे त्रिभुज से पहला त्रिभुज की भुजा कितने सेंटीमीटर अधिक है? तीन सेंटीमीटर। तो ये मान लो ये पहला त्रिभुज है, ठीक है, और ये दूसरा त्रिभुज है। तो दूसरा त्रिभुज की मान लो ये वाला भुजा अगर मैं x रखता हूं तो दूसरे से पहला त्रिभुज कितना अधिक है? तीन अधिक, x प्लस तीन, इस तरह से x प्लस तीन हो जाएगा। तो यहां पे लिखो, माना दूसरे त्रिभुज की भुजा कितनी है? X सेंटीमीटर। तो पहले त्रिभुज की भुजा क्या हो जाएगी? की भुजा बराबर x प्लस तीन सेंटीमीटर। देखो ये चीज प्रश्न में कहा है वही चीज मैं कर रहा हूं ना। प्रश्न कह रहा है कि दूसरे त्रिभुज से पहले त्रिभुज की भुजा तीन सेंटीमीटर अधिक है, तो दूसरा को अगर मैं x मानूंगा तो पहला कितना हो जाएगा? इससे तीन सेंटीमीटर अधिक, मतलब x प्लस तीन हो जाएगा। समझ में आया? चलो अब प्रश्न और क्या कह रहा है कि प्रश्न कह रहा है कि दोनों त्रिभुजों के परिमा-, परिमापों का अनुपात पांच अनुपात दो है। परिमाप का जिक्र किया है ना, परिमाप, तो पहले परिमाप निकाल लेते हैं। तो परिमाप का मतलब क्या होता है? इन तीनों भुजाओं का योग। और ये जो त्रिभुज है ये कौन सा त्रिभुज है? समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज। तो समबाहु त्रिभुज में तीनों भुजा बराबर होता है। ये x है मतलब ये भी भुजा x है, ये भी भुजा x है, ये भुजा x प्लस तीन है तो ये भी x प्लस तीन होगा, और ये वाला हिस्सा भी कितना है? X प्लस तीन, ये भी होगा। समझ में आ गया? तो पहले मैं दूसरे त्रिभुज के परिमाप निकाल लेता हूं। तो दूसरे त्रिभुज का परिमाप बराबर x x x, ये हो गया x, तीनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? तीन एक्स आ गया। अब पहले त्रिभुज का परिमाप निकालो, परिमाप बराबर, और ये सेंटीमीटर लिखो ना पीछे में, x प्लस तीन, x प्लस तीन, x प्लस तीन, x प्लस तीन और ये x प्लस तीन, तीन भुजा है तो तीनों भुजा को क्या करते हैं? जोड़ देते हैं तो परिमाप निकल जाता है।
तो यहाँ पे एक दो तीन, तीन एक्स, तीन छः और ये नौ प्लस नौ हो जाएगा। ठीक है, अब प्रश्न क्या कहा है कि पहले त्रिभुज के परिमाप का अनुपात करना है और दूसरे त्रिभुज के परिमाप का अनुपात करना है। तो कर देते हैं भाई, जैसा कह रहा है वैसे ही। तो यहाँ पे लिखो पहले त्रिभुज का परिमाप अनुपात दूसरे त्रिभुज का परिमाप, इसका अनुपात कितना होता है, प्रश्न में कहा है पांच अनुपात दो। इस तरह से आपको लिखना है। पहले त्रिभुज का आ, पहले त्रिभुज का परिमाप देखो तो ये पहला त्रिभुज है, इसका परिमाप कितना है तीन एक्स प्लस नौ। दूसरा त्रिभुज देखो तो यहाँ पे तीन एक्स है बराबर पांच अनुपात दो। इसको हम लिख सकते हैं इस तरह से बराबर पांच अनुपात दो। तिरिया गुणा कर दो तो ये नीचे का मान इधर ऊपर जाएगा और ये वाला मान इधर ऊपर चला जाएगा। तो दो का जब मैं यहाँ पे गुणा करूंगा तो ये हो जाएगा तीन एक्स प्लस नौ गुणा कर देगा दो और पांच गुणी तीन एक्स यहाँ पे हो जाएगा। दो का जब मैं अंदर गुणा करूंगा तो तीन दूनी छः एक्स प्लस नौ दूनी अट्ठारह और पाँच तिया पंद्रह एक्स। एक्स एक्स वाले मान को एक साइड रख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो ये दोनों बस एक्स एक्स वाला है, तो यहाँ पे बचेगा अट्ठारह और ये पंद्रह एक्स इस साइड आके क्या हो जाएगा, माइनस छः एक्स हो जाएगा। अट्ठारह बराबर इसको घटाएंगे तो कितना प्राप्त होगा, घटाने पर यहाँ पे नौ एक्स प्राप्त हो रहा है। अब यहाँ पे देखो नौ जो है एक्स के साथ गुणा के फॉर्म में, मतलब अट्ठारह बटे ये नौ हो जाएगा और ये एक्स, तो नौ एकम नौ दूनी एक्स का मान प्राप्त हो गया कितना, दो प्राप्त हो गया। और ये जो एक्स का मान दो प्राप्त हुआ है ये दूसरे त्रिभुज की भुजा है। तो लिखो दूसरे त्रिभुज की भुजा बराबर दो। ठीक है, दूसरे त्रिभुज की भुजा कितनी है, दो है, दो मतलब दो सेंटीमीटर। इस तरह से आप आपको रखना है दो सेंटीमीटर। अब पहले त्रिभुज की भुजा निकाल लेते हैं। पहले त्रिभुज की भुजा, तो पहले त्रिभुज की भुजा निकालेंगे तो किसका उपयोग करेंगे, x प्लस तीन का, और x का मान कितना प्राप्त हुआ है दो, तो दो प्लस तीन बराबर पांच सेंटीमीटर दूसरे त्रिभुज की भुजा है। बाकी जो प्रश्न है उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा।